हेलो फ्रेंड्स, सब सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो में। कुछ समय पहले गवर्नमेंट की तरफ से एक निर्णय लिया गया था और उसमें एक कहा गया था कि अगले तीन सालों के दौरान में पिचहत्तर लाख कनेक्शन उज्ज्वला योजना के तहत दिए जाएंगे। pradhanmantri ujjwala yojana, जिसके तहत गवर्नमेंट की तरफ से आपको फ्री गैस कनेक्शन प्रोवाइड करवाया जाता है। अब तक नौ करोड़ से ज़्यादा उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों को इसके तहत कनेक्शन दिया जा चुका है। उज्ज्वला योजना के तहत एक किट गवर्नमेंट की तरफ से आपको प्रोवाइड करवाई जाती है, एलपीजी किट आपको दी जाती है। इसमें आपका एप्रेन, चूल्हा, साथ ही साथ फ्री गैस सिलेंडर, रेगुलेटर, ये सभी चीज़ें प्रोवाइड करवाई जाती हैं। पहला सिलेंडर आपको भरवाना नहीं पड़ता है, वो गवर्नमेंट आपको बिल्कुल भरा हुआ देती है। उसके बाद में आपको खुद से एलपीजी गैस सिलेंडर फिल कराना होता है और इस पे आपको सब्सिडी का अमाउंट भी प्राप्त होता है, जो कि नॉर्मल गैस सिलेंडर में आपको काफ़ी कम सब्सिडी मिलती है, लेकिन उज्ज्वला योजना के तहत आपको काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में सब्सिडी प्राप्त होती है। pradhanmantri ujjwala yojana के तहत अगर आपको अप्लाई करना है तो इसके लिए दो तरीके हैं, ऑफलाइन और ऑनलाइन। ऑफलाइन प्रोसेस में आपको अपना फॉर्म भर के अपनी गैस एजेंसी में सबमिट करना होता है और वहां पे आपको कनेक्शन दे दिया जाता है। ऑनलाइन प्रोसेस के लिए उज्ज्वला योजना 2.0 पोर्टल बनाया गया है, जहां से आप अप्लाई कर सकते हैं। अब काफ़ी लोगों को नहीं पता है कि pradhanmantri ujjwala yojana के तहत कौन-कौन एलिजिबल है, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, साथ ही साथ pradhanmantri ujjwala yojana के तहत किन-किन documents की हमें ज़रूरत पड़ेगी। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको pradhanmantri ujjwala yojana के तहत अप्लाई करना है तो कौन-कौन यहाँ पे एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए, यहाँ पे पात्रता की शर्तें क्या-क्या हैं, किन-किन डॉक्यूमेंट की आपको ज़रूरत पड़ेगी और अगर आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है तो किस पोर्टल से आप अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल आइकॉन को ऑल पे दबाकर जरूर सेट कर लें ताकि आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले तो आपको pradhanmantri ujjwala yojana की इस वेबसाइट पे आना होगा। इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। होम पेज पे जब आप आएंगे तो आपको pradhanmantri ujjwala yojana से संबंधित सभी जानकारी इसी वेबसाइट पे देखने को मिल जाएगी। अगर आप रीड करना चाहते हैं तो यहाँ से रीड कर सकते हैं। अगर आपको एक न्यू कनेक्शन के लिए अप्लाई करना है तो वो भी यहाँ पे आप कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे कंज्यूमर इन्फॉर्मेशन कॉर्नर भी आपको दिया गया है, लैंग्वेज भी यहाँ पे आप चेंज करके रीड कर सकते हैं। होम पेज पे आप देख पाएंगे कि pradhanmantri ujjwala yojana जब से शुरू की गई थी तब से लेकर अब तक नौ करोड़ चौरानवे लाख से ज़्यादा कनेक्शन दिए जा चुके हैं। इसमें से एक करोड़ पचानवे लाख कनेक्शन उज्ज्वला योजना 2.0 के तहत दिए गए हैं। इस समय अगर आप अप्लाई करेंगे तो pradhanmantri ujjwala yojana 2.0 के तहत ही अप्लाई करेंगे। अब यहाँ पे पहले आपको जान लेना चाहिए कि अप्लाई करने से पहले आपको किन किन documents की ज़रूरत पड़ेगी और यहाँ पे कौन-कौन उज्ज्वला योजना के तहत अप्लाई कर सकता है, यानी कौन-कौन एलिजिबल है। इसके लिए यहाँ पे आपको apply for new Ujjwala 2.0 connection का ऑप्शन दिया गया है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे उसके बाद आप इस वाले पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपको क्लिक हेयर का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करेंगे तो आपको इंडेन, भारत गैस और एचपी तीनों ही कनेक्शन देखने को मिल जाते हैं। जिस भी गैस एजेंसी का कनेक्शन आप लेना चाहते हैं उज्ज्वला योजना के तहत, उसी के आगे क्लिक है टू अप्लाई का आपको बटन दिया गया है, जहां से आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने से पहले यहाँ पे आपको एलिजिबिलिटी पता होना चाहिए। सबसे पहले बात करेंगे कि कौन-कौन उज्ज्वला योजना 2.0 के तहत या फिर pradhanmantri ujjwala yojana के तहत अप्लाई कर सकता है। pradhanmantri ujjwala yojana के तहत सिर्फ महिलाएं ही अप्लाई कर सकती हैं जिनकी एज 18 साल से ऊपर है। इसके अलावा एक घर में किसी अन्य व्यक्ति के पास में गैस कनेक्शन नहीं होना चाहिए, एलपीजी गैस कनेक्शन नहीं होना चाहिए। मान लीजिए एक राशन कार्ड में 5 नेम है तो पांचों में से किसी अन्य के नाम पे भी गैस कनेक्शन नहीं होना चाहिए। यहाँ पे आगे आपको बताया गया कि 18 साल से ऊपर एज की महिलाएं जो कि इन कैटेगरी में से आती हैं वो सभी यहाँ पे अप्लाई कर सकती हैं। तो ये थी eligibility criteria की बात। अगर आपको यहाँ पे इंग्लिश में रीड करने में कोई भी दिक्कत आती है तो यहाँ पे आपको अलग-अलग लैंग्वेज देखने को मिल जाती है। आप चाहें तो आप इसे हिंदी में भी ट्रांसलेट कर सकते हैं। हिंदी में ट्रांसलेट करने के बाद में ये पेज हिंदी में आ जाएगा, इसे आप यहाँ पे रीड कर सकते हैं। अब बात करेंगे यहाँ पे documents की। pradhanmantri ujjwala yojana के तहत अप्लाई करने के लिए आपको किन-किन documents की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि कई बार हम डॉक्यूमेंट ही गलत दे देते हैं और हमारी जो एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट हो जाती है। सबसे पहला डॉक्यूमेंट जो चाहिए वो आपको केवाईसी के लिए चाहिए और आपकी जो केवाईसी है वो बिना आधार कार्ड के कंप्लीट नहीं होती है। तो आपके पास में आधार कार्ड ज़रूर अवेलेबल होना चाहिए ताकि आप अपने आधार ऑथेंटिकेशन के थ्रू pradhanmantri ujjwala yojana के तहत अपनी जो केवाईसी है उसे कंप्लीट कर पाएँ। जो तीसरा डॉक्यूमेंट यहाँ पे आपको चाहिए होगा वो है आपका राशन कार्ड। राशन कार्ड के अलावा यहाँ पे आधार कार्ड की जरूरत पड़ेगी बेनिफिशरी की, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया जो व्यक्ति यहाँ पे अप्लाई कर रहा है उसका आधार कार्ड तो लगेगा ही, साथ ही साथ फैमिली में जितने भी अडल्ट मेंबर हैं उनका आधार कार्ड भी यहाँ पे लगेगा, उनका आधार नंबर भी आपको देना पड़ेगा। इसके अलावा आपको अपना Bank account number और आईएफएससी कोड प्रोवाइड करवाना होगा। Bank account number आपको इसलिए देना है, जैसे कि आप जानते हैं उज्ज्वला योजना के तहत आपको कुछ सब्सिडी का अमाउंट डीबीटी के माध्यम से आपके Bank account में ट्रांसफ़र किया जाता है, तो आपको सब्सिडी प्राप्त करने के लिए अपना Bank account number और आईएफएससी कोड यहाँ पे देना होगा। तो ये तो बात थी कि pradhanmantri ujjwala yojana के तहत कौन-कौन अप्लाई कर सकता है और यहाँ पे किन-किन डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ेगी। अप्लाई करने के लिए आपको क्लिक here to apply का बटन दिया गया है, इस पे आप क्लिक करेंगे तो तीनों एजेंसी आपको देखने को मिल जाएगी। जिस भी एजेंसी के लिए आपको अप्लाई करना है वहाँ पे आपको क्लिक here to apply का बटन दिया गया है, इस पे आप क्लिक करके उनकी एजेंसी के ऑफिशियल पेज पे एंटर कर जाएंगे, जहाँ से आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप काफ़ी ज़्यादा comment करेंगे तो मैं इस संबंध में आप सभी के लिए एक सेपरेट वीडियो प्रोवाइड करवा दूंगा कि किस तरीके से आप pradhanmantri ujjwala yojana के तहत ऑनलाइन आवेदन दे सकते हैं।